नमस्कार दोस्तों, कल से मीडिया के अंदर vinesh phogat के बारे में काफी चर्चा चल रही है। इसका कारण ये बताया जा रहा है कि wrestling federation of India ने उनको सस्पेंड कर दिया है। आपको पता होगा रिसेंटली वो tokyo olympics गई थी और कुश्ती के अंदर काफी प्रबल दावेदार मानी जा रही थी कि उनके द्वारा एक मेडल तो लाया जाएगा। खैर वो जब वो टोक्यो से वापस आई भारत के अंदर तो यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, WFI that is Wrestling Federation of India suspends star wrestler Vinesh Phogat over indiscipline after Tokyo Olympics campaign. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, क्या कारण बताया जा रहा है, मीडिया में क्या चल रहा है, जो भी कुछ है इस समय प्रेजेंट में सिचुएशन वो मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप studyiq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको ज्वाइन का बटन क्लिक करना है वीडियो के नीचे और यहां पर जाकर आप हमें सपोर्ट कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम क्यों यहां पर इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। जो wrestling federation of India है उन्होंने टेम्पररी बेसिस पर, ध्यान रखिएगा अभी के लिए उनसे कुछ जवाब मांगा गया है, तो इसकी वजह से टेम्पररी बेसिस पर उनको सस्पेंड किया गया है जब से वो टोक्यो से वापस आई हैं। बेसिकली बताया जा रहा है कि कुछ ऐसे इनडिसिप्लिन हरकतें की गई थी vinesh phogat के द्वारा, जैसे कि यहां पर जो ट्रेनिंग लेनी है सभी एथलीट्स के साथ मिलकर वो उन्होंने नहीं लिया। यहां पर वो चाहती थी कि वो अलग से यहां पर ट्रेनिंग लिया जाए, ओलंपिक्स विलेज में यहां पर जो बाकी एथलीट्स हैं उनके साथ वो ट्रेनिंग लेने से मना कर रही थी। इसी के साथ साथ जो ऑफिशियल किट स्पॉन्सर है, जो कपड़े वगैरह एथलीट्स पहनते हैं, तो वो जो ऑफिशियल स्पॉन्सर वाला किट था उसको उन्होंने यूज नहीं किया और खुद का यहां पर उसको यूज करने की कोशिश की। तो बेसिकली यहां पर एलिगेशंस क्या क्या हैं, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि वो अप्रैल के महीने में ही भारत से वो हंगरी चली गई थी। हंगरी में वहां पर उनके कोच हैं वॉलर अकोस, ये आप देख सकते हो पिक्चर। तो उनके साथ यहां पर ट्रेनिंग वगैरह हो रहा था और बेसिकली बताया जा रहा है कि टोक्यो में जो गेम्स विलेज है, जैसे कि आपको याद होगा कॉमनवेल्थ जो गेम्स विलेज आपको दिल्ली में भी देखने को मिलेगा जब 2010 में गेम्स हुए थे, तो उसी प्रकार का गेम्स विलेज वगैरह होता है जहां पर बहुत सारे फ्लैट्स वगैरह बनाए जाते हैं, रूम्स रहते हैं एथलीट्स के रुकने के लिए। तो जहां पर इंडियन कंटिंजेंट था उस सेम फ्लोर पर वो साथ साथी जो मेंबर्स हैं एथलीट्स के, रेसलर्स जो हैं, उनके साथ वो शायद नहीं रुक रही थी, ऐसा मीडिया में चल रहा है, ध्यान रखिएगा। तो अभी इसको लेकर पुष्टि नहीं हुई है, ऑफिशियल खबर नहीं है, लेकिन मीडिया में ऐसे ऐसी बातें आ रही हैं। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि Vinesh wanted a room on a different floor, दूसरे फ्लोर पर वो रहना चाहती थी और वो एक भी दिन यहां पर साथ नहीं रुकी। तो ये एक इनडिसिप्लिन यहां पर बताया जा रहा है। इसके साथ साथ यहां पर यह भी देखा गया कि जो world wrestling federation of India के प्रेसिडेंट हैं बृज भूषण शरण सिंह, उन्होंने जब ये सारी चीजें देखी तो उनको पहले ही पता लग गया था कि कुछ ना कुछ यहां पर गलत हो रहा है। और जो ऑफिशियल्स वगैरह हैं उनका कहीं ना कहीं यहां पर कहना है कि जब उनको इंडियन टीममेट्स के साथ, जो बाकी के टीममेट्स हैं जैसे सोनम हो गए, अंशु मलिक हो गई, सीमा बिस्ला हो गई, उनके साथ अगर रुकने के लिए बोला गया तो शायद वो उनके पास वाले रूम में रुकने के लिए तैयार नहीं थी। और कहीं ना कहीं शायद उनका ये कहना था कि वो लोग भारत से आ रहे हैं तो कोरोना वायरस से कांटेक्ट हो सकता है, और क्योंकि वो हंगरी से आ रही हैं तो उनको कोरोना वायरस होने के चांसेस काफी कम हैं। तो देखिए ये ये सब मैं अगेन यही कहूंगा कि मीडिया में चल रहा है, अभी एग्जैक्टली क्या खबर है ना ये किसी को शायद पता भी नहीं चल पाता है, जब तक ऑफिशियल इसके बारे में खबर नहीं आएगा तब तक हम नहीं बता सकते। लेकिन इस तरह का जो इनडिसिप्लिन है ऐसा बताया जा रहा है कि उनके द्वारा किया गया है। और एक और यहाँ पर इनडिसिप्लिन ये बताया गया, इनफैक्ट इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया था जस्ट ओलंपिक्स के पहले, जो आपने देखा होगा लीनिंग आपका स्पॉन्सर था इंडियन किट का, जो चाइनीज कंपनी है लीनिंग, तो वो बेसिकली स्पॉन्सर कर रही थी, लेकिन उसको उसके कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर दिया गया। और यहां पर शिव नरेश, ये बेसिकली भारत की कंपनी जो शिव नरेश है वो यहां पर स्पॉन्सर की। और बेसिकली बताया जा रहा है कि जो शिव नरेश का टी शर्ट यहाँ, यहाँ पर ये जो कपड़ा पहनना था वो वो ना पहनकर अपना खुद का, जैसे कि आप देख सकते हो जो बजरंग पुनिया है वो यहाँ पर शिव नरेश का ये वाला लोगो उनके में लग रखा है, लेकिन यहाँ पर बजरंग जो vinesh phogat है वो नाइकी वाला जो टिक होता है वो अलग कपड़ा पहनी है। तो ये भी एक काफी बड़ा इनडिसिप्लिन यहाँ पर बताया जा रहा है। जहां तक vinesh phogat की बाउट का सवाल है, जब वो wrestling करने आई थी tokyo olympics के अंदर तो पहला राउंड तो उन्होंने जीत लिया था। ध्यान रखिएगा वो 53 केजी के कैटेगरी में यहां पर फाइट कर रही थी। और जो दूसरा राउंड था मतलब प्री क्वार्टर उन्होंने जीत लिया, फिर आता है आपका क्वार्टर वाला, क्वार्टर फाइनल वन बाई फोर जिसको कहते हैं, तो वहां पर वो हार गई थी। आप देख पाएंगे यहां पर वेनेसा जो उनकी ओपोनेंट है उनसे वो लूज कर गई थी नाइन थ्री से। तो एक काफी बड़ा शौक था। और बेसिकली यहाँ पर जो रेपेचाज राउंड होता है वो भी नहीं वो कर पाई, क्योंकि जो वेनेसा है वो फाइनल तक नहीं पहुंची, जिसकी वजह से उनको यहाँ पर एक और मौका नहीं मिल पाया। और इसके अलावा मैं आपको एक और यहाँ पर बताता हूं कि जब वो tokyo olympics जाने के पहले यहाँ पर उनके द्वारा ट्वीट भी आया था कि हमने यहाँ पर फिजियोथेरेपिस्ट मांगा है फोर वुमेन रेसलर्स के लिए, वो हमें नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। इसको लेकर भी उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ नाराजगी जताई थी, मतलब कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आपको पहले से ही देखने को मिलेगा। और फाइनली इस तरह का सिचुएशन अभी यहां पर हो रहा है। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह आता है कि ये जो सस्पेंशन किया गया है इसका मतलब क्या है। इसका सिंपल मतलब है कि यहां पर ग्रॉस इनडिसिप्लिन का आरोप लगा है उनके ऊपर, और टेम्पररी बेसिस पर वो किसी भी wrestling एक्टिविटीज में पार्ट नहीं ले सकती हैं, चाहे वो नेशनल लेवल हो, डोमेस्टिक कोई भी इवेंट हो, यहां पर उनको वो कोई भी इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी जब तक वो अपना रिप्लाई नहीं दे देती। और यहां पर जो wrestling federation of India है वो फाइनल डिसीजन लेगी। इनफैक्ट ये भी बताया गया है कि जो इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन है उन्होंने भी wrestling federation of India से जवाब मांगा था कि आप अपने एथलीट्स को कंट्रोल में क्यों नहीं रख सकते हैं, और इसी को देखते हुए wrestling federation of India ने कहीं ना कहीं यहां पर जो vinesh phogat है उनको नोटिस थमा दिया और सिक्सटीन अगस्त से उनको रिप्लाई मांगा गया। इतना टाइम दिया गया है, सिक्सटीन अगस्त के पहले आप यहां पर रिप्लाई दीजिए, और उनको बोला गया है कि आप तीन बार ऐसा हुआ है कि जब आपने इनडिसिप्लिन किया है, और अगर उनका जवाब सेटिस्फैक्टरी नहीं लगेगा wrestling federation of India को तो वो लोग लॉन्ग टर्म बैन भी लगा सकते हैं उनके ऊपर। तो ऐसा भी खतरा है vinesh phogat के ऊपर। इसके अलावा एक और एथलीट है, आपने सुना होगा सोनम मलिक, उनको भी कुछ नोटिस सर्व किया गया था। बेसिकली यहां पर यह बताया जा रहा है कि टोक्यो जाने से पहले उन्होंने क्या किया, जो sports अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऑफिशियल्स हैं उनको बोल दिया कि आप ऑफिस से जाकर मेरा पासपोर्ट कलेक्ट कर लो, लेकिन नियम यह कहता है कि या तो आप खुद जाइए या फिर अपने फैमिली मेंबर को भेजिए पासपोर्ट को कलेक्ट करने के लिए। तो ये वाला भी जो एक प्रकार से इनडिसिप्लिन है, इसको बोला गया it is unacceptable behaviour from any sport person. और इसी की वजह से यहां पर भी आप देखोगे तो सोनम मलिक को नोटिस दिया गया है। जहां तक wrestling का सवाल है टोक्यो के अंदर, मैं आपको बता दूं दो मेडल्स हमें यहां पर देखने को मिले हैं। एक तो आपको पता होगा सिल्वर मेडल आया था रवि कुमार दहिया का, और 65 केजी कैटेगरी में जो बजरंग पुनिया है वो ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए थे। तो दो आया था। और टोटल अगर आप कंटिंजेंट देखोगे wrestling के अंदर तो टोटल यहां पर सेवन रेसलर्स गए थे हमारी तरफ से। ये आप सभी के नाम यहां पर देख सकते हो अलग अलग कैटेगरीज में। तो यहां पर इसमें से दो मेडल आया था। वैसे उम्मीद काफी और थी कि wrestling से और आएंगे, शूटिंग हो गया उससे भी आएंगे, लेकिन उतना हो नहीं पाया। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों, आई होप को समझ में आ गया होगा आपको कि vinesh phogat के बारे में क्यों चर्चा चल रही है। यहाँ पर जो भी इस समय था आप देखना होगा ऑफिशियली क्या निर्णय सामने आता है। और जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, क्योंकि हम wrestling की बात कर रहे हैं। क्या आप बता सकते हो वो कौन सा पहला देश था, मतलब कि वो कौन सा देश था जिसने पहली बार नेशनल wrestling टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज करवाया था? सबसे पहली बार ये कहां पर हुआ था? और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप उनसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। प्लस अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, study I Q dot com पर जाइए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.